देखो बेटा, मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूं, मैं बच्चा पार्टी, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि फॉर एग्जाम्पल हम लोगों ने ये एसआई यूनिट्स में, एसआई सिस्टम थी जो, उसके अंदर हम लोगों ने मास को रिप्रेजेंट करेंगे अब एम से, लेंथ को रिप्रेजेंट करेंगे, सिंबल का नहीं बोल रहा हूं, एल से, टाइम को रिप्रेजेंट करेंगे टी से, कैपिटल टी, टेम्परेचर को के एंड करंट को। इसका जो पावर होगा, उसका, इसका जो डायमेंशन होगा, सॉरी, इसका जो डायमेंशन होगा, उस डायमेंशन को इसके पावर के फॉर्म में लिखो, तो उससे जो फॉर्मूला बनेगा it's called dimension formula. Like this condition में आपको समझाता हूं, टेंशन मत लेना। Length, area and volume. Nidhi Jain please focus here. देखो लेंथ, लेंथ का यूनिट मीटर, एरिया तो इसका यूनिट क्या हुआ Metre square, L B H तो इसका यूनिट क्या हुआ मीटर क्यूब। तो देखो यहां पे लेंथ अकेली है तो यहां पे लेंथ का एक ही डायमेंशन है, यहां पे लेंथ दो है, एल भी है और बी भी है, यानी कि लेंथ का दो टू डायमेंशन है बेटा, जिससे आपको इससे भी पता चल जाता है। यहाँ पे लेंथ बेटा थ्री है तो थ्री डायमेंशन हुआ। तो मैं बेटा क्या बताने जा रहा हूं कि ये जो डायमेंशन है उसके पावर के फॉर्म में लिखेंगे, मतलब dimension formula L one L two, ये बहुत आसान टॉपिक है, डोंट वरी, बहुत आसान है बेटा। एल थ्री, ये क्लियर हुआ सबका? इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं ओनली एल, इसमें मैं ऐसे भी लिखूंगा, चलो इसका मास नहीं है, टाइम नहीं है, इसलिए दोनों जीरो जीरो, लेंथ एक ही है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं एल टू टी जीरो लिख सकता हूं, अलग अलग मेथड से आप लिख सकते हो, जो नहीं है उसके ऊपर जीरो कर दो, मतलब किसी के ऊपर जीरो पावर मतलब वन। चलो बेटा इतना क्लियर, चलो टेक अ स्क्रीनशॉट।
ओके, अब देखो मैं अलग-अलग एग्जाम्पल लेके हम लोग आगे बढ़ते हैं इसके। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास स्पीड, स्पीड का फॉर्मूला नियर अबाउट यही होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो उसको किसमें मेजर किया जाता है? डिस्टेंस को मीटर में, टाइम को सेकेंड में। तो मीटर मतलब लेंथ का कितना dimension, वन dimension. सेकेंड तो टाइम का वन dimension, तो उसको पावर के फॉर्म में लिखो। Thank you. L one T one, इसको ऐसे लिख दो, कोई इसको ऐसे लिखना चाहता है? समझ में आई बात, यस या नो? टेक अ स्क्रीनशॉट बेटा। अभी से रट्टा नहीं मारना है बेटा, ओके, जस्ट समझना है how to create the dimension formula of any other, any physical quantities. देखो चलो मैं एक फॉर्मूला लिख रहा हूं, डेंसिटी का एक फॉर्मूला होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो बेटा मास किस मेजर होता है? वॉल्यूम, अभी हम लोगों ने बोला। तो किलोग्राम यानी कि मास का वन dimension, मीटर यानी कि लेंथ का थ्री dimension. अब ये क्लियर हुआ बेटा, सबका कंसेप्ट क्लियर हुआ? टेक अ स्क्रीनशॉट। देखो मैं ये दूसरी बार भी पढ़ाऊंगा, don't worry. But अब कोई भी फिजिकल क्वांटिटीज है सबसे पहले उसकी डेफिनेशन बताएंगे, डेफिनेशन समझ के सेकंड बताएंगे वो स्केलर है या वेक्टर है, फंडामेंटल है या डिराइव है, वो तो समझ में आ गया। फंडामेंटल, डिराइव, स्केलर, वेक्टर मैंने बता दिया, अब मैं हर बार बताता नहीं रहूंगा, बट उसके यूनिट और साथ में उसके dimension formula लेते जाएंगे, मतलब नाइन्थ का भी काम हो गया और इलेवेंथ का भी थोड़ा बहुत काम हो जाएगा। ओके, बट बेटा discussion it's will be compulsory, discussion it's will be compulsory. First discussion, what is the meaning of mass? Mass क्या है?
यस, अनम्यूट होके कोई भी बोल सकते हो, जैसे क्लास में बैठे।
Total weight.
Total weight, weight और mass both are different. Weight और मास टोटल डिफरेंट, क्योंकि मैं अर्थ पे जब हूँ ना तब मेरा वेट सपोज 60 न्यूटन है, तो मैं सब मून पे जाऊँगा तब मेरा weight divided by six ten newton हो जाएगा। बट मैं डिवाइडेड बाय 6 होता हूँ क्या? मैं जितना हूँ उतना ही रहूँगा। क्लियर? मतलब mass and weight both are different. कोई बात नहीं, देखो एक बार माइंड में वर्ड आया ना, निधि जैन आपने बोला वेट, तो बोला आपने तो मैंने आपको आंसर दिया, मैंने आपको आंसर दिया, तब आपका कंसेप्ट क्लियर हुआ। तो आपके अंदर जो चीज पड़ी है, गलत पड़ी है, उसको तो बाहर निकाला। जब उसको बाहर निकालोगे तब कोई सच अंदर डाल पाओगे ना, इसलिए बोलते रहो।
ग्रेविटी के फोर्स के अगेंस्ट हमारा वेट।
उसको मास बोलते हैं। Unit measure of the quantities, measure of the quantities, okay. और कोई अमाउंट ऑफ सब्सटेंस भी बोलते हैं काफी लोग हैं, तो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस यहाँ पे अलग से दिया है। चलो, कोई भी फिजिकल क्वांटिटीज को कैसे समझा जाता है पता है? देखो एक एग्जांपल मैं अभी दे रहा हूँ, मैं हर बार ऐसे एग्जांपल नहीं देते रहूँगा, बाद में ऐसे समझना स्टार्ट करोगे। चलो, इस पेन के पास मास है, समझो, हाँ या ना, हाँ या ना बोलो, है। अब देखना क्यों गिरी, why the pen down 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 down, क्यों डाउन हुई? अनम्यूट होके बोलो Nidhi.
Gravitational force.
Gravitational force, pen के ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगा। पढ़ाई तो स्टार्ट हुई है, क्यों लगा, किसने लगाया, कैसे लगा? चलो, अर्थ की सरफेस ने, मतलब अर्थ की सरफेस में क्या है ऐसा, यानी कि अर्थ में ऐसा क्या है कि जो पेन के ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगाता है।
अर्थ की सरफेस ने।
अर्थ क्यों जनरेट करता है ग्रेविटेशनल फोर्स को? इसके अंदर कुछ है, जैसे वलोना टाइप है, जैसे ऐसे वलाया तो ग्रेविटेशनल फोर्स आया, कुछ तो होगा ना अर्थ के अंदर बेटा।
उसके पास माँ है सर, माँ। माँ है, माँ। <laughs> है ना बेटा? उसके पास माँ है, इसलिए <laughs> ग्रेविटेशनल फोर्स लगा। बच्चा पार्टी बोलो। ओके। अर्थ के पास मास है। क्या है? मास है। इस पेन के पास भी मास है। Due to this mass the gravitational force occurred one object to another object. आप इस लॉ का स्टडी करके आए हो बेटा। This law is known as a Newton's law gravitational. In the universe कोई भी ऑब्जेक्ट जिसके पास मास है, वो दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के पास अट्रैक्टिव फोर्स अप्लाई करते हैं। जिसके पास मास है, माँ नहीं, जिसके पास मास है, राइट? तो मास के हिसाब से उसके अंदर अट्रैक्टिव फोर्स लगता है। मैं एक सेकंड क्वेश्चन पूछ रहा हूं। मैंने कोई पेपर में देखा था कि हम लोग फ्री स्पेस में हैं, दो बंदे को फ्री स्पेस में रख दिया ऐसे ही, वो दोनों बंदे कहां जाएंगे? गिव मी द आंसर. वो दोनों बंदे कहां जाएंगे?
इधर से उधर घूमते रहेंगे। मीडियम नहीं है ना एयर का।
हाँ तो वो कहां रहेंगे दोनों? मैंने दो एस्ट्रोनॉट्स को फ्री स्पेस में ऐसे रख दिया, चल प्लेन में से निकाल दिया, रह जाओ, अब वो दोनों कहां निकलेंगे? आपने ग्रेविटी मूवी देखा है? In gravity, what is the meaning of in gravity? कहां जाएंगे मैं बोल रहा हूं ध्रुव, एक दूसरे के नजदीक। Why? Because both have a mass. Mass create the gravitational force. वो अट्रैक्टिंग फोर्स होगा, ऑब्वियसली एक दूसरे के नजदीक जाएंगे बेटा।
तो सर वो डायरेक्टली अर्थ के नजदीक नहीं आ जाएंगे, उसके पास ज्यादा मास है ना अर्थ के।
बेटा फ्री स्पेस में अर्थ का ग्रेविटेशनल नहीं लगता है, फ्री स्पेस में अर्थ का ग्रेविटेशन नहीं लगता है बेटा। ओके, बात समझ में आई या नहीं आई? ओके, फ्री स्पेस में अर्थ का ग्रेविटेशनल नहीं लगता है, बट दोनों का खुद का तो लगता था। अब पेन के ऊपर भी ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है, तो क्या पेन अर्थ के ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लगा सकती है? गिव मी द आंसर। लगा सकती है, बिकॉज इसके पास भी मास है, बट इफेक्ट अर्थ की दिखाई देगी क्योंकि अर्थ के पास ज्यादा मास है। कंसेप्ट इज क्लियर। मतलब अब पता चला मास क्या है Furqan? Yes, mass is the properties of matter. Mass is the properties of matter which can generate the gravitational force. तो what is the meaning of properties? Properties हम लोगों को दिखाई नहीं देती है कभी भी, वो कोई ना कोई इफेक्ट जनरेट करती है, वो कोई ना कोई इफेक्ट जनरेट करती है। कैसे? फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक चीज बताऊं कि आपको मैं गुलाब जामुन दूं तो आपके मुंह में रखोगे तो गुलाब जामुन आपको स्वीट लगेगा। तो sweet is the properties of gulab jamun. वो दिखाई नहीं देगा, जब आप उसको खाओगे तभी पता चलेगा बेटा। क्लियर? तभी बेटा आपको पता चलेगा। बात समझ में आ रही है ना? तभी आपको पता चलेगा। तो प्रॉपर्टीज को, प्रॉपर्टीज के हिसाब से कोई ना कोई इफेक्ट जनरेट होती है। क्या ये मैटर है, इसके पास मास है बट आपको दिखाई नहीं दे रहा है बेटा, दिखाई दे रहा है? नो, राइट माय बच्चा party. My second question, my second question, properties कभी दिखाई नहीं देती। क्या इस पेन के, इस पेन के पास मटेरियल है, मटेरियल के पास मास है, क्या इस मटेरियल के पास चार्ज है? यस या नो? बेटा चार्ज है यस या नो?
यस।
यस। तो देखो मैटर के पास मास भी है, मैटर के पास चार्ज भी है, बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है मैटर के पास। अलग अलग प्रॉपर्टीज से अलग अलग इफेक्ट जनरेट होती है। किसी के हिसाब से ग्रेविटेशनल इफेक्ट जनरेट होती है, किसी के हिसाब से इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होता है, तो किसी के हिसाब से मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। वो पता कब चलेगा? जब वहां पे कोई चीज रखोगे, उसको अट्रैक्ट किया, रिपेल किया, उससे पता चलेगा आपको। तो अभी तो हम लोग मास पढ़ रहे थे बेटा, राइट माय बच्चा पार्टी। फर्स्ट फिजिकल क्वांटिटीज का नाम है मास, जिसका सिंबल कोई स्मॉल एम यूज करता है, कभी कभार कोई कैपिटल एम भी यूज करता है। मैंने क्या बोला? Mass is the Internal properties of internal properties of matter which can produce gravitational force. मतलब कोई अब एग्जाम में पूछे या आप कॉलेज में जब जाओगे तब पूछेंगे वाह what is the meaning of mass, तो आप बोलोगे सर हर हर कन कन में मास होता है, कन कन में मास होता है, और उस मास के हिसाब से सर क्या जनरेट होता है? क्लियर? क्या जनरेट होता है उसके हिसाब से ग्रेविटेशनल फोर्स जनरेट होता है। क्लियर मैं बच्चा पार्टी? इसका यूनिट किलोग्राम है, dimension formula M one. चलो ये फर्स्ट फिजिकल क्वांटिटीज मैंने आपको एक्सप्लेन की। टेक अ स्क्रीनशॉट। आज बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज को समझना है।
सर
यस,
अगर हम अर्थ से ज्यादा मास वाली चीज अर्थ पे फेंकेंगे तो अर्थ उसके टूवर्ड्स अट्रैक्ट होगी।
हाँ देखो, आ, आ, अब आपका इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं एक्सप्लेन करता हूं आपको। ये यूनिवर्स है, उसमें हमारा ये अर्थ है, आपको भी पता है ना, यहाँ पे बड़ा सा सन है, तो सन अर्थ को अट्रैक्ट कर लेगा। चलो मैं क्वेश्चन, सन अर्थ को क्यों अट्रैक्ट नहीं कर रहा है? तो सन अर्थ को अट्रैक्ट कर लेगा या नहीं कर लेगा? यस या नो? सन का मास है ना ten raise to twenty four K G आता है, अरे थर्टी के जी, और अर्थ का mass ten raise to twenty four K G आता है। Ten raise to six times बड़ा है ये।
टेन लैक्स टाइम बड़ा है सन का मास, तो अर्थ को अट्रैक्ट कर लेगा या नहीं कर लेगा? गिव मी द आंसर, करेगा या नहीं करेगा?
करेगा।
हाँ, तो क्यों नहीं करता है बेटा?
क्योंकि डिस्टेंस बहुत ज्यादा है उन दोनों के बीच।
नो बेटा, क्योंकि अर्थ रिवॉल्व करती है। होता क्या है बेटा कि ये सन है, ये अर्थ है, तो अर्थ और सन के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है। अर्थ जैसे रिवॉल्व करती है ना बेटा, तो एक इस डायरेक्शन में ना सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है। रिवॉल्व करेगी ना तब, जिसका फॉर्मूला है M V square by R, future में पढ़ोगे बेटा। ये दोनों इक्विलिब्रियम हो गया, देखो अब अर्थ नहीं जा पाएगी इस साइड। क्लियर? यही रीजन है। तो देखो यूनिवर्स में हर एक चीज मोशन क्यों कर रही है, और वो भी circular, because of the equilibrium of the gravitational force. Sun जो है उससे भी बड़ा मास वाला, उससे भी बड़ा मास वाला और भी है, तो सन उसके अराउंड रोटेट कर रहा होगा। In the galaxy, in the galaxy is an every, in the galaxy every object, सबके पास मास है और सब एक दूसरे के ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स अप्लाई करेंगे, इसलिए उनको क्या करना पड़ेगा, रिवॉल्व करना ही पड़ेगा। देखो जितना इंटरेक्शन करोगे ना उतना कंसेप्ट ज्यादा क्लियर होगा। फर्स्ट सेकंड क्वेश्चन मैं सबको पूछ रहा हूं।
सर
हाँ बोल बेटा।
वैक्यूम के पास मास होता है?
नो, वैक्यूम के पास कुछ नहीं होता है, वहां पे कुछ रहता ही नहीं है, उसी स्पेस को वैक्यूम बोलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, वो मीडियम है बेटा। What is the meaning of distance and displacement, मुझे ये बता दो बेटा। सबसे पहले पोजीशन समझ में आती है। पोजीशन मतलब हम लोग कहीं पे भी कहीं कोई कोई एक पोजीशन पे खड़े हैं। पोजीशन रिप्रेजेंट करने के लिए टेंथ में नाइन्थ में आप पढ़े थे कि पोजीशन को रिप्रेजेंट करने के लिए ऑलवेज रेफरेंस पॉइंट की रिक्वायरमेंट रहती है। कोई आपको कॉल करे और आपको पूछे हितेंद्र आप कहाँ पे खड़े हो, तो आपने बोला मैं पांच किलोमीटर पे खड़ा हूं। वो बंदा सोचेगा साला पांच किलोमीटर कहाँ से, तो आपको क्या बताना पड़ेगा कि मैं बुराव चौकड़ी से पांच किलोमीटर पे खड़ा हूं। तो ऑलवेज पोजीशन बताने के लिए रेफरेंस पॉइंट की रिक्वायरमेंट होती है, जो ऑलवेज हम लोग ओरिजिन पॉइंट जिसको बोलते हैं वो रेफरेंस पॉइंट बनाते हैं। बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन था, where is the Gandhinagar in Gujarat, तो बहुत अलग-अलग बोलेंगे। कोई बोलेगा गोधरा से 150 किलोमीटर है, कोई बोलेगा अहमदाबाद से 30 किलोमीटर है, कोई बोलेगा बड़ौदा से 170 किलोमीटर है। सभी लोकेशन गांधीनगर की ही बता रहे हैं, बट रेफरेंस पॉइंट सबका अलग-अलग था। तो this one is the position.
पोजीशन कैसे रिप्रेजेंट होती है वो पता चल गया। अब मुझे ये बता दो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में फ़र्क क्या? देखो मुझे डेफिनेशन नहीं चाहिए, मुझे एक्सप्लेनेशन चाहिए। कैसे समझते हो डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट? डेफिनेशन बोलो तो मैं मना नहीं करूँगा। यस,
डिस्प्लेसमेंट यानी कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, जैसे कि पहले यहाँ से यहाँ पर गए और यहाँ से यहाँ पर, पर वो डिस्टेंस हुआ, पर यहाँ से डायरेक्ट यहाँ गए होते तो वो डिस्प्लेसमेंट।
आपने मुझे एक्सप्लेन करवाया, परफेक्ट बेटा, मैं समझ में आ गया। आपको कंसेप्ट क्लियर है, दोनों का काम हो गया। और कोई समझा पाएगा? और कोई समझा पाएगा? यस देवांग, राइट बेटा।
सर गोधरा से बड़ौदा वो और बड़ौदा से अहमदाबाद वो डिस्प्लेसमेंट हुआ, बट यहाँ से डायरेक्टली अहमदाबाद जाएँगे वो डिस्टेंस हुआ।
अरे परफेक्ट, यही निधि ने बोला, वन टू थ्री, राइट। मतलब ये कंसेप्ट क्लियर है आपका। चलो परफेक्ट, मैं सबको एक्सप्लेन करता हूँ बेटा how to. देखो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या है, डेफिनेशन के हिसाब से ऐसा बोलते हो आप, total path length cover by object and displacement मतलब shortest distance between initial position to final position. Clear? Final position minus initial position, कोई लोग ऐसे भी बोलते हैं। unit दोनों का मीटर, dimension formula बेटा दोनों का एल वन। आपने नाइन्थ में ऐसा भी पढ़ा होगा कि distance always positive, path length, अरे डिस्प्लेसमेंट वो पॉजिटिव भी है, नेगेटिव भी है और जीरो भी है। लाइक this condition में सबको एक्सप्लेन करता हूं कि हम लोग ए से बी गए, आप देख सकते हो ए से बी जाओगे तब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम है।
राइट। बट जब आप ए से बी गए, बी से वापस सी आए, तो डिस्टेंस कितना हुआ? अब क्लियर हो जाएगा Furqan, A B plus B C, but displacement कितना हुआ फुरकान? ए सी। ये डायरेक्टली चलना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि डिस्टेंस बड़ा है, डिस्प्लेसमेंट छोटा है। मतलब आपने टेंथ में ये भी पढ़ा था ना कि डिस्टेंस ग्रेटर देन और इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट, ये पढ़ के आए हो बेटा। डिस्टेंस या तो डिस्प्लेसमेंट से जितना या तो उसके बड़ा होता है। आपने वापिस आ गए, ए से बी गए, बी से वापिस यहाँ पे ए पे आ गए, तो आपका डिस्टेंस कितना? A B plus B A, whenever displacement कितना? जीरो। आप ऐसे गए, वापिस यहां आ गए, तो आपका डिस्टेंस कितना? ए से B plus B to D, और डिस्प्लेसमेंट कितना?
एडी।
हाँ, मतलब डी माइनस ए। इसको मैं रेफरेंस बना दूं तो इस साइड माइनस होगा, तो नेगेटिव भी आ सकता है, वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी आ सकता है। देवांग ने क्या बोला? अभी मैं गोधरा में हूं, वहां से बड़ौदा गया, बड़ौदा से मैं अहमदाबाद गया। तो ये जो मैंने कवर किया ये है डिस्टेंस, और बेटा ये है डिस्प्लेसमेंट। चलो सबका कंसेप्ट क्लियर बेटा, हाँ या ना? चलो टेक अ स्क्रीनशॉट। ओके, अब स्पीड और वेलोसिटी उनको समझना है, स्पीड एंड वेलोसिटी को समझना है बेटा।
आपने ऐसे दो फॉर्मूलाज पढ़े हैं ना, डिस्टेंस अपॉन टाइम को स्पीड बोलते थे और डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम को वेलोसिटी बोलते थे, right. Distance upon time general formula, और डिस्प्लेसमेंट को डेल्टा एक्स से रिप्रेजेंट किया जाता है। दोनों का यूनिट क्या होता है बेटा? मीटर पर सेकेंड। को ऐसे भी लिखते थे किलोमीटर पर आवर्स, याद है ना बेटा? चलो मीटर dimension formula बना देते हैं। Metre L one second T one, कैसे लिखेंगे? L one T minus one. But explain what is the meaning of speed and what is the meaning of velocity. चलो स्पीड और वेलोसिटी समझ में आ जाएगा, बट आप समझाओ मुझे, आप समझाओ बेटा, स्पीड और वेलोसिटी को एक्सप्लेन करो, यानी कि स्पीड को एक्सप्लेन करो।
Speed is equal to total distance covered by an object divided by time.
Okay explain करो बेटा, हितेंद्र एक्सप्लेन करो मैं बच्चा। फेनी फेनी, यस निधि, यार जो आपकी डेफिनेशन है उसी से ही समझा सकते हो ना। चलो मेरा घर आपका घर, मैं मेरे घर से आपके घर आ रहा हूं, मैंने बाइसिकल ली, किसी बंदे ने मोटर मोटरसाइकिल ली, तो दोनों में फर्क क्या हुआ बेटा? आप ऐसा बोलोगे सर बाइक की स्पीड ज्यादा थी, मोटरसाइकिल की स्पीड कम थी, बट उसका मीनिंग क्या? वो तो एक सेंटेंस यूज कर रहे हो। देखो बाइक और मोटरसाइकिल ने डिस्टेंस कैसा काटा, सेम या अलग अलग, वो मुझे बता दो। मैं आपके घर से आया,
सेम।
क्या
Same.
Same distance cut किया ना, कवर किया, सेम डिस्टेंस कवर किया, बट दोनों ने टाइमिंग अलग अलग लिए। साइकिल ने टाइमिंग ज़्यादा लिया, बाइक ने टाइमिंग कम लिया, बस इसी को समझाया जाता है बस। मतलब आपने जो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट काटा है with the reference of the time, आपने उस डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को कैसे मेजर किया बेटा? कैसे मेजर किया? With respect to time measure किया। तो देखो एक पोजीशन थी, उस पोजीशन को चेंज लाए, चेंज लाए तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट जनरेट हुआ। उस डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को with respect to time measure किया, विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो आपको जो मिला उसका नाम क्या? स्पीड और वेलोसिटी। मीटर पर सेकेंड, फेनी क्या मीटर पर सेकेंड उसका यूनिट बन गया। Metre for L one, second for T one, dimension formula बनाना आ गया, कोई बड़ी बात नहीं है, वो तो एकदम क्लियर हो जाएगा। बट मेरा कंसेप्ट क्या था, कैसे समझना है? अब आप एक्सेलरेशन कैसे समझाओगे? ऐसे मत बोलना change in velocity per unit time, वो मैंने बोल दिया। Change in velocity per unit time वो तो मैंने भी बोल दिया, आपने भी सुन लिया। देखो बेटा, ये बात कहाँ दिक्कत में आती है पता है? आपके फ्यूचर में है ना, आपको एक क्वेश्चन जनरेट होगा, सर मैं क्वेश्चन जैसे रीड करता हूँ ना तो मुझे पता नहीं चलता आंसर क्या आएगा, कोई नए क्वेश्चन आएँगे तब। यही सबका प्रॉब्लम रहता है। उसी का रीजन क्या है कि आपने कोई भी चीज को समझा नहीं है, बस आपने याद रखा है change in velocity per unit time is known as acceleration. चलो उससे क्या होगा बेटा पता है, आप, आप ये कर दोगे, देखो जो देखो आपने ये कर दिया, देखो एक्सेल, एक्सेलरेशन फॉर्मूला लिख दिया, change in velocity
Delta T.
Per unit time, acceleration को ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, इसका यूनिट बना दिया क्योंकि वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड, टाइम का second, metre per second square, और आपने dimension formula बना दिया, मीटर का एल वन, सेकेंड स्क्वायर का टी टू बन गया L one T minus two.
T minus two.
ये तो सबको अब क्लियर हो जाएगा, उससे कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। इतनी चीज आप बुक में से रीड करके भी देख लोगे ना तो मेरी रिक्वायरमेंट है ही नहीं, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। बट आप समझे नहीं, बट आप समझे नहीं। टेक अ स्क्रीनशॉट ले लो। एक्सेलरेशन क्या है बेटा, वो आपको बेटा मुझे समझाना पड़ेगा।
ये बहुत बड़ी बात है, इसको छोटी मत समझना, प्लीज आई रिक्वेस्ट। आप अपने बाइक में आपके कोई बंदा चला रहा है, आप पीछे बैठे हो, आप अपनी स्पीड बढ़ाने के लिए क्या दे रहे हो? एक्सेलरेटर दे रहे हो ना, this one is the acceleration. आप अपनी स्पीड बढ़ा रहे हो। कोई बाइसिकल ने स्पीड बढ़ाई, बाइकल, बाइसिकल की स्पीड 5 मीटर पर सेकेंड थी, बाइक की स्पीड भी 5 मीटर पर सेकेंड थी, बट बाइसिकल ने एक सेकेंड में 5 टू 7 किया, बट बाइक ने एक सेकेंड में 5 टू 15 किया। दोनों ने सेम टाइम में डिफरेंट वेलोसिटी अचीव की, मतलब बाइक का एक्सेलरेशन ज्यादा, साइकिल का एक्सेलरेशन कम। एक सेकेंड टाइम सेम लिया, यूनिट टाइम में change in velocity 5 to 7 यानी कि 2 हुआ, इसमें change in velocity 5 to 15, इसमें 10 हुआ, तो मतलब इसका एक्सेलरेशन 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, इसका एक्सेलरेशन 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है। एवरीथिंग इज क्लियर। छोटी छोटी बातें समझनी है, ज्यादा नहीं समझना होता है बेटा, अब टेंशन मत लो ज्यादा। ओके, ऐसे समझो।
सर
यस बेटा,
तो सर हम लोग फ्लैट सरफेस पे फाइव मीटर पर सेकंड की स्पीड से चला रहे हैं, जैसे ही स्लोप आया अपवर्ड्स की तरफ तो स्पीड स्लो हुई, तो वहाँ पे भी एक्सेलरेशन हुआ।
ऑब्वियसली जहाँ जहाँ स्पीड इंक्रीज डिक्रीज वहाँ वहाँ एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन दो तरीके का होगा, एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन दो तरीके का होगा, पॉजिटिव एक्सेलरेशन होगा, स्पीड डिक्रीज होगी तो भी चेंज इन वेलोसिटी आई, तो उसको हम लोग रिटार्डेशन बोलेंगे, उसको हम लोग रिटार्डेशन बोलेंगे बेटा।
तो सर वो वाला नेगेटिव एक्सेलरेशन।
क्लियर बेटा? यस या नो? डन। चलो दूसरा ये कंसेप्ट एक तो सबका क्लियर ही होता है, मैं मना नहीं कर रहा हूं, इतना टफ तो नहीं है, बट ऐसे समझना, इसको इस तरीके से समझना, लेंथ, एरिया एंड वॉल्यूम। हमारे पास कोई वायर है, राइट, वायर, तो वायर में बहुत पतला वायर है, तो उसमें हम लोग ओनली लेंथ ही कंसीडर करते हैं, इसलिए वो वन डायमेंशन है। हमारे पास कोई प्लेट है, ऐसी प्लेट है, तो उसमें लेंथ और विड्थ दोनों कंसीडर करते हैं, इसलिए इसको टू डायमेंशन बोला जाता है।
ये थ्री डायमेंशन हुआ। One two and three dimension इसलिए इसको थ्री डायमेंशन किया जाता है। मतलब जहाँ जहाँ वन डायमेंशन की बात आए तब लेंथ कंसीडर करो, टू डायमेंशन की बात आए तब एरिया कंसीडर करो, और थ्री डायमेंशन की बात आए तब वॉल्यूम कंसीडर करो। क्लियर? लेंथ का सिंबल तो लेंथ ही होता है बेटा। क्लियर? एरिया का फॉर्मूला नो डाउट अलग अलग होता है, सबका ऐसा सेम नहीं होता एल क्रॉस बी, और वॉल्यूम का भी फॉर्मूला ऐसा नहीं होता एल बी एच, सबका अलग अलग होता है। वो आप टेंथ में पढ़ के आए हो, राइट? बट सबका यूनिट सेम रहेगा। इसका यूनिट मीटर, इसका यूनिट मीटर स्क्वायर, इसका unit metre metre metre, metre cube. Dimension formula, length का वन डायमेंशन, इसमें टू डायमेंशन और इसमें थ्री डायमेंशन, तो एल थ्री। बेटा क्लियर? टेक अ स्क्रीनशॉट। हाँ, इसका इसका डीपली आपको टेंथ वाला स्टडी करना है तो सबके फॉर्मूला साथ में लिखो। Pi r square L B H, pi r cube four by three pi r cube pi r square L H. Clear? ये बात आपको टेंथ वाली पता है, सबके वॉल्यूम सबके एरिया। अब अब एक नई बात कर रहा हूं। मेरे पास एक गिलास पानी है, एक गिलास में सेंट है, सेंट रेती, एक गिलास पानी, एक गिलास सेंट। मुझे बताओ दोनों का क्या सेम और क्या सेम नहीं है? यस निधि जैन,
वॉल्यूम सेम होगा।
दोनों का वॉल्यूम सेम है, मतलब स्पेस जो भी उसने स्पेस रोकी है in the universe is known as a volume. तो वाटर का वॉल्यूम और और सेंट का वॉल्यूम सेम होगा, बट डिफरेंट क्या है?
मास.
दोनों का मास डिफरेंट है। तो बेटा देखो दोनों का मास डिफरेंट है, वॉल्यूम सेम है। अब मैं दूसरा ले लूं, उसमें कोई अलग मटेरियल फिलअप करूं तो उसका भी मास अलग हो गया। मतलब एक चीज है कि डिफरेंट मैटर के लिए, डिफरेंट मटेरियल के लिए, डिफरेंट लिक्विड के लिए, कोई भी स्टेट हो, डिफरेंट हो, उसका वॉल्यूम सेम होगा बट मास डिफरेंट होगा। यस या no? There are no equal mass for equal volume. It's will be not compulsory कि हर एक जगह पे मास और वॉल्यूम, मतलब सेम वॉल्यूम का सेम मास इक्वल होगा। हाँ, दोनों ग्लास में पानी पानी रखा होता तो अलग बात है। तो ये ये किसके ऊपर डिपेंड हुआ? Different mass for same volume किसके ऊपर डिपेंड हुआ? वो किसके ऊपर डिपेंड रखता है?
मटेरियल के ऊपर। Which types of material we have to choose, right? Depends on material. तो मैं हर, हर बार नहीं बोलूँगा ना, मैं बोलूँगा डिफरेंट मटेरियल के लिए different mass per unit volume same होता है, बट उसका कुछ नाम दे देता हूँ। सपोज मैंने उसका नाम दे दिया राइट एज आदि, उसका नाम आदि है। आदि मतलब क्या? सेम वॉल्यूम पे डिफरेंट मास, उसका नाम आदि। मतलब अब मैं ऐसे बोलूँगा कि अलग अलग मटेरियल का आदि अलग अलग होता है। आदि का मीनिंग क्या? मास अपॉन वॉल्यूम। बात समझ में आई? बट इन लोगों ने नाम दे दिया डेंसिटी, हम लोग इसलिए हम लोग बोलते हैं डेंसिटी। क्या बोलते हैं? यही कंसेप्ट को समझना है बेटा। क्लियर? डेंसिटी मतलब मास अपॉन वॉल्यूम। ये थ्री डायमेंशन की डेंसिटी है। टू डायमेंशन की जब डेंसिटी पढ़ोगे ना, जिसको आप इसको एक्चुअल में है ना वॉल्यूम बोला जाता है, वॉल्यूम डेंसिटी। टू डायमेंशन में सरफेस डेंसिटी आएगी, वो फ्यूचर में पढ़ेंगे, बहुत आगे पढ़ना है बेटा, अभी नहीं पढ़ना है, डोंट वरी। और वन डायमेंशन में डेंसिटी जो होगी ना, उसको लीनियर बोला जाता है, लीनियर। मास अपॉन एरिया नहीं, लेंथ आएगा। इसको रो से डिनोट करेंगे मास अपॉन वॉल्यूम, इसको सिग्मा से डिनोट करेंगे मास अपॉन एरिया, इसको लेमडा से डिनोट करेंगे मास अपॉन लेंथ। ये सरफेस डेंसिटी, ये लीनियर डेंसिटी और ये वॉल्यूम डेंसिटी, कौन सा डायमेंशन आपने चूज किया है उसके ऊपर डिपेंड होगा। मैं एक पतला सा वायर ले लूँ, पतला सा एल्यूमिनियम का वायर, पतला सा कॉपर का वायर, तो आप उसके लिए लीनियर डेंसिटी डिफाइन करोगे। बट वो थोड़ा भी ठीक होगा तो उसके अंदर वॉल्यूम एरिया आ जाता है। तो वॉल्यूम और एरिया मल्टीप्लाई करते हो और वॉल्यूम और एरिया और लेंथ मल्टीप्लाई करते हो तो वॉल्यूम आ जाएगा। तो ऑब्वियसली वॉल्यूम डेंसिटी तो डिफाइन करनी पड़ेगी। चलो यूनिट इसका होगा किलोग्राम पर मीटर क्यूब, इसका होगा किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर और इसका होगा kilogram per metre. Dimension formula M one L minus three T zero, इधर M one L minus two, इधर M one L minus one T zero. Okay मैं बच्चा पार्टी, Take a screenshot. तो बेटा इस तरीके से हर एक फिजिकल क्वांटिटीज को हम लोग समझेंगे। कल का होमवर्क क्या है, फोर्स के बारे में, लॉज ऑफ मोशन, तीन लॉज आपने पढ़ा है, first law, second law, third law, momentum के बारे में, थोड़ा बहुत फ्रिक्शन के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। और कल ये सब कुछ रीड करके आओगे तो जिससे हमारा इंटरेक्शन इजी हो जाए। कल लास्ट लेक्चर होगा, कल आई थिंक सो नाइन्थ में आपका खत्म कर दूँगा। इंट्रोडक्शन देना, हर एक चीज को मैं डीपली नहीं पढ़ाऊँगा, वो तो पढ़ना ही है। पूरा नाइन्थ मतलब हमारा इलेवेंथ है, क्लियर। बट ये टर्मिनोलॉजी थोड़ी बहुत आपको समझ में आनी चाहिए, क्लियर। मैंने बोला five metre per second square है, मतलब किसी का two metre per second square है, मतलब उसकी स्पीड बढ़ रही है फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड में, मतलब फाइव का टेन होगा, टेन का फिफ्टीन होगा। टू का मीनिंग क्या समझोगे, वन से स्टार्ट करो तो वन का थ्री होगा, थ्री का फाइव होगा। समझो बेटा, डेटा में लिखा हुआ है कि कोई कार की आ, कोई car minus five metre per second square से एक्सेलरेटेड मोशन कर रहा है, मतलब वो माइनस का मीनिंग हुआ कि उसकी वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है, मतलब उसकी उसकी वेलोसिटी नेगेटिव नहीं बट वो उसकी वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है, पंद्रह से दस, दस से पांच की तरफ आ रही है। अब मुझे बताओ कहाँ चेंज इन वेलोसिटी की बात करोगे यहाँ पे, जब समझने की बात आएगी तब। क्लियर, ये रोल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ओके, तो सैटरडे बेटा हमारी मेंटी होगी। मेंटी में क्या होगा, जो भी हम लोगों ने मैथ्स पढ़ा है वो जो भी हम लोग पढ़ते रहे हैं वो पूरा लास्ट में हमारा मेंटी करेंगे सैटरडे को, मतलब वो हमारा छोटा सा टेस्ट होगा अभी, क्लियर। और अभी आज आपका केमिस्ट्री का टेस्ट है, मैं राइट ना, नीट का, क्लियर बेटा। नीट का टेस्ट जब आप दे रहे हो शाम को नौ बजे है, तो आप क्या करोगे उसके लिए, सबसे पहला रूल क्या है बेटा, आपका इंटरनेट कनेक्शन परफेक्टली आना चाहिए। सेकेंड रूल, जब भी आप टेस्ट देने बैठते हो तब आपका कॉल डाइवर्ट कर दो। सपोज आपके पापा के नंबर पे कल टेस्ट दे रहे हो और कॉल आ जाएगा ना बेटा, तो बीच में टेस्ट बंद हो जाएगा, तो कॉल को डाइवर्ट कर दो। How to divert the call, search in YouTube, तो आपको बता देगा कि कैसे डाइवर्ट किया जाता है। क्लियर? ओके। थर्ड बेटा, जब भी टेस्ट दो तब कोई भी बुक में से कॉपी मत करो। क्लियर? दूसरी बात, एप्लीकेशन हमारी ऐसी है कि आप उसको साइलेंट करके दूसरे एप्लीकेशन में देखने जाओगे या तो गूगल में सर्च करने जाओगे तो अपने आप सबमिट हो जाएगा, तो ऐसा मत करना बेटा प्लीज। क्लियर? जब भी टेस्ट दे रहे हो तब। और लास्ट वन इज द, आपकी सपोज एप्लीकेशन ऑन नहीं है तो प्लीज आप बुक वहाँ पे इंस्टीट्यूट पे जाके आज वहाँ पे आप अपनी एप्लीकेशन एक्टिव करवा लो, और वहाँ पे एक्टिव करवा लिए फिर भी एक्टिव नहीं हुई है तो मुझे कॉल करना, बारह बजे के बाद मुझे व्हाट्सअप करना, मैं व्हाट्सअप पे सब कुछ कंप्लीट करवा दूँगा। आप वहाँ पे गए नहीं हो तो नहीं होगा, और गए हो बट फिर भी एक्टिव नहीं हुई है, हमारे एंड पे हुई आपके एंड पे नहीं हुई है, तो अलग बात है। लास्ट वन बेटा, जब भी आप टेस्ट दो दर्शना, खुद के लिए टेस्ट दो, सेल्फ के लिए टेस्ट दो। इसी ऑफलाइन ऑनलाइन एजुकेशन को ऑनलाइन ऑफलाइन कैसे बनाया जाता है? बस एक ही टेस्ट में आप लोग चोरी ना करो ना तो ऑफलाइन से भी बेटर हो गया ये। चोरी नहीं करना है। देखो फिर फॉर एग्जाम्पल बोल रहा हूं व्रज, आज सर ने 180 मार्क्स का टेस्ट अरेंज किया, भले ना 20 आए भले नहीं 40 आए, बट खुद के मार्क्स है ना, बट खुद के मार्क्स है ना, ये सोचो। ગુજરાતીમાં કહું બેટા, મને મારા છોકરા જ ગમવાના ને આજુબાજુવાળાને ગમવાના, तो मुझे मेरे ही मार्क्स अच्छे लगेंगे। क्यों? क्योंकि खुद के होते हैं, दूसरे के हम लोग क्यों देखें। अभी इनिशियल बेस है, किसी का 180 में से 160 आया, किसी का 50 आया, कोई बात नहीं, बट वो 50 जो आएगा ना बेटा, वो 50 का 70 होगा, 70 का 90 होगा, उसका 120 होगा और उसका 150 होगा। ये पॉजिटिव थिंकिंग है। और चोरी करके बेटा 170 लाए ना, तो बाद में दूसरे वक्त टाइम भी चोरी करनी पड़ेगी। एक टाइम तो ऐसा आएगा 170 का डायरेक्टली 20 हो जाएगा, वो टाइम नहीं लगेगा। बट निधि बोल रहा हूं फुरकान, एक बार 50 का 70, 90, 120, ये जो सीढ़ियां चढ़ी ना बेटा, कभी भी वापिस बैक नहीं आओगे। बट ऊपर वाला को देख के ऑलवेज पेपर देना पड़ेगा। समझ में आई बात? यस या नो? क्लियर? ये चीज याद रख लेना बेटा। ओके, सेल्फ दो, किसी को इंप्रेस करने के लिए मत करो काम। जो काम करो इनसाइड जो है ना उसको इंप्रेस करो, अपना जो है ना उसको इंप्रेस करो बेटा। कंपटीशन में आएंगे बेटा, अभी देर है, अभी तो इनिशियल बेस पे मैराथन दौड़ दौड़ आहिस्ता आहिस्ता करना है बेटा। है रेबिट फिर भी विन हो गया था ना, કે મતલબ કાચબો વિન થયો હતો, સોરી થયો તો ને, ટોર્ટોઇઝ વિન તો થયો ને બેટા, ટોર્ટોઇઝ ભલે ટાઈમ લાગ્યો આદિ, પણ વિન થવાનું તો બે વર્ષ પછી છે. આજથી તમે એ વસ્તુને પર ફોકસ કરશો તો your test worth your time, તમારો બેટા ટાઈમને બેટા વર્થ કરી રહ્યો છે.
Clear? I request, clear? મસ્ત મજાનો ટેસ્ટ આપજો. હર્ષ, આમ કંઈક હોવું જોઈએ. ટેસ્ટ આપી રહ્યો છું, ટેસ્ટ આપી રહ્યો છું, અત્યારે નવ વાગે ટેસ્ટ છે, ચલો હું રીડિંગ કરી લઉં. હા, એ બધું તમારામાં હોવું જોઈએ. ફાઉન્ડેશન एकदम बेसिक बेसिक रीड करो, बिकॉज एमसीक्यू का टेस्ट है, समझना ज्यादा है। Okay, best of luck. Clear? Enjoy करो बेटा।